हाय गाइस, आज हम बात करेंगे fast API framework की। What is fast API and हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसको यूज़ करके हम कैसे एपीआई बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं fast API framework. Fast API framework Python का एक framework है और जो कि ए एस जी आई सर्वर पर चलता है। ए एस जी आई सर्वर क्या है? एसिंक्रोनस गेटवे इंटरफेस है। एसिंक्रोनस कॉल्स और एसिंक्रोनस सर्वर का यूज़ करने का क्या फ़ायदा है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, बट सबसे पहले हम फास्ट एपीआई की बात करते हैं। उससे पहले हम बात करते हैं एपीआई की। एपीआई क्या होती है? तो एपीआई को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा कि एपीआई का यूज़ क्या है। तो एपीआई को यूज़ ये है कि एपीआई किसी भी बैकएंड सर्विस को के साथ कम्युनिकेट करने में हेल्पफुल है। कोई बैकएंड सर्विस है अगर और कोई यूज़र उससे कम्युनिकेट करना चाहता है तो वो एपीआई के थ्रू कर सकता है। एपीआई एक तरीका है किसी भी बैकएंड सर्विस से कम्युनिकेट करने का, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि एपीआई क्या-क्या मेथड प्रोवाइड कराता है। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन हो जाएगा एपीआई का, क्योंकि हम अभी हम उसके बाद फास्ट एपीआई framework का यूज़ करके एपीआई बनाने वाले हैं। तो एपीआई जो है, एपीआई, एपीआईज, ठीक है, एपीआईज मेथड। तो एपीआई जो है number one get method provide कराता है, number two post, number three put, number four get delete. Okay, तो डिलीट क्या करता है? डिलीट मेथड। ओके, तो <clears throat> गेट, पोस्ट, पुट, डिलीट, इन सब के क्या फ़ायदे? तो गेट किसी भी रिसोर्स को फैच करने के लिए यूज़ होता है। कोई रिसोर्स जो कि बैकएंड सर्विस के द्वारा यूज़ हो रहा है या किसी डेटाबेस में अवेलेबल है, उस रिसोर्स को फैच करने के लिए हम गेट का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि इसके नाम से भी हमें पता चलता है कि ये कोई भी रिसोर्स को गेट करता है। पोस्ट किसी भी रिकॉर्ड को, कोई भी रिसोर्स को क्रिएट करने के लिए या कोई रिकॉर्ड जो डेटाबेस में अवेलेबल है उस डेटाबेस में नहीं है उसको इंसर्ट करने के लिए डेटाबेस में हम पोस्ट का यूज़ कर सकते हैं। पुट कोई भी रिसोर्स जो डेटाबेस में अवेलेबल है उसको अपडेट करने के लिए पुट का यूज़ किया जाता है कोई भी रिसोर्स को मॉडिफाई या वी कैन से अपडेट करने के। डिलीट, जैसा कि नाम से ही हमें क्लियर है कि कोई भी रिसोर्स को हम डिलीट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास पैच और हेड, ये भी एपीआईज के मेथड हैं, लेकिन इसका अभी कोई यूज़ ज़्यादा ख़ास है नहीं। दोनों इम्पोर्टेंट मेथड हैं, इनके भी यूज़ किए जाते हैं, बट अभी हम गेट, पोस्ट, पुट और डिलीट के बारे में ही जानेंगे। <clears throat> अच्छा, इसके बाद हम देख लेते हैं कि वाई फास्ट एपीआई। ओके, तो वाई fast API framework. तो आप लोगों ने हो सकता है बहुत फास्ट एपीआई का नाम सुना हो, क्योंकि आजकल ये बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है और बड़ी-बड़ी कंपनियां जैसे कि अमेजन, फेसबुक, गूगल इस framework को यूज़ करते हैं। लेकिन इसको हम, हमें क्यों यूज़ करना चाहिए वो जान लेते हैं। सबसे पहला फैक्टर है स्पीड। इसके नाम से ही सजेस्ट है कि फास्ट एपीआई है तो बहुत ही फास्ट होगा। और अभी सर्वे में भी ये सर्वे के हम कई सारे फ्रेमवर्क्स को जब चेक किया गया और उस पर कई देखा गया तो ये निकल के आया है, फाइंडिंग्स ये हैं कि फास्ट एपीआई सबसे ज़्यादा फास्ट है। बैकएंड के और कई सारे सर्वर होते हैं, जैसे कि हर एक लैंग्वेज के सर्वर हैं, पीएचपी कोड इग्नाइटर सर्वर है, framework है, सॉरी framework है। python का हमारा फास्ट एपीआई है ही है, लेकिन इसके साथ साथ जेंगो एक framework है और फ्लास्क एक मिनी framework है। इसके साथ साथ जावा की अगर हम बात करें तो जावा प्रोवाइड कराता है स्प्रिंग बूट को, और कई बहुत सारे सर्वर हैं अपने अपने लैंग्वेज के, दो दो चार चार और कई सारे framework हैं, sorry not server, framework. Fast API भी एक framework है जो python का है। तो आ, सबसे आ, जो मेन चीज़ है फास्ट एपीआई की वो स्पीड है, साथ ही साथ इसका सिंप्लिसिटी है। हम एपीआई को आ, बहुत ही आसान तरीके से इसमें बना सकते हैं with the help of schemas and models. Schemas और मॉडल्स क्या होते हैं ये हम बाद में देखेंगे, may be in next videos हम इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आ, हम जान लेते हैं कि फास्ट एपीआई यूज़ करने के लिए हमें क्या क्या लाइब्रेरीज इंस्टॉल करने की नीड है। तो सबसे पहली है फास्ट एपीआई।
एक लाइब्रेरीज है जो python का लाइब्रेरी है, वो हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके साथ साथ हमें यूबीकॉर एक लाइब्रेरीज है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये दो लाइब्रेरीज इंस्टॉल करते ही हम fast API framework की हेल्प से एपीआई को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, आ, तो सीधा सीधा इम्प्लीमेंटेशन पे जाते हैं कि हम एपीआईज कैसे क्रिएट करेंगे, बट उससे पहले एक आर्किटेक्चर समझ लेते हैं कि एपीआईज की नीड क्यों है और किस तरह कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स में इसको यूज़ किया जाता है। मान लीजिए कि कोई सर्वर है, ठीक है, ये सर्वर है और यहाँ पर कोई सर्विस चल रही है, ठीक है, ये सर्वर है और सर्विस चल रही है इस पर। ओके, यहाँ पे हमारा कोई यूज़र है, इसको अभी चलो डीबी के नाम से जान लेते हैं, और ये एक यूज़र है, ठीक है। अब कोई सर्विस है तो यूज़र रिक्वेस्ट करता है किसी रिसोर्स की और यहाँ से रिस्पॉन्स आता है, और ये सर्विस डीबी से कोऑर्डिनेट करती है जो डेटाबेस है इसका, और यहाँ से डेटा आता है। तो ये जो ये जो पार्ट है, दिस पार्ट, ये जो कम्युनिकेशन का पार्ट है, ये किसकी हेल्प से होगा? एपीआई की हेल्प से। जैसे कि अगर हमारा कोई ब्राउज़र है, ठीक है, मान लो क्रोम है, तो ब्राउज़र क्या करता है, कोई ब्राउज़र पर कोई यूज़र आता है और वो गूगल डॉट कॉम टाइप करता है और गूगल के सर्वर से रिस्पॉन्स आता है, ठीक है। तो जब वो यूज़र लिखता है W W W dot Google dot com, तो ये एक गेट रिक्वेस्ट और इसके साथ कई रिक्वेस्ट, बट मेनली एक गेट रिक्वेस्ट गूगल के सर्वर पे जाती है जो कि एक एपीआई की फॉर्म में और वहाँ से रिस्पॉन्स आता है। तो वी कैन अंडरस्टैंड नाउ कि एपीआई कितनी इम्पोर्टेंट है सर्विस से कम्युनिकेट करने के लिए, ठीक है। अब हम सीधा इसकी इम्प्लीमेंटेशन पे जाएंगे कि हम इसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे। तो इम्प्लीमेंटेशन में जैसा कि मैंने बताया, हमें दो लाइब्रेरीज जो कि पिप मॉड्यूल है उनको इंस्टॉल करने की ज़रूरत है, और उसके साथ ही साथ हम इम्प्लीमेंटेशन में एक गेट मेथड इम्प्लीमेंट करेंगे, ओके, और उसको सर्वर पे एग्जीक्यूट करेंगे। और उसके साथ साथ नेक्स्ट वीडियो में हम स्कीमास और मॉडल्स पे बात करेंगे, ठीक है। और उसके बाद बैकग्राउंड सर्विस, बैकग्राउंड टास्क कैसे परफॉर्म किए जाते हैं, ठीक है, asynchronous calls, okay, and then we will uh, and uh, hopefully after that uh, fast API will be finished. Okay, तो सीधा अब इम्प्लीमेंटेशन पे करते हैं और एक एपीआई बनाते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया कि हमें एक हमें इंस्टॉल करने की ज़रूरत है फास्ट एपीआई, तो मैं पिप इंस्टॉल करता हूँ फास्ट एपीआई। ओके, तो ये बोल रहा है कि आपके पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो ये इसने रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड बता दिया। और एक हम इंस्टॉल करेंगे पिप इंस्टॉल यूबीकॉर्न, ठीक है। ये यूबीकॉर्न को ही बोल रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो बोल रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड। अब हम एक फाइल क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा मेन डॉट पाई, ठीक है। हाँ, मेन डॉट पाई है हमारे पास ऑलरेडी और इसमें एक कोड भी लिखा हुआ है, तो आ, फिर से कर लेते हैं इसको। तो सबसे पहले हमें फास्ट एपीआई को इंपोर्ट करने की ज़रूरत है अपनी फाइल में, तो मैं लिखता हूँ from fast API import fast API. मैं ये मान के चल रहा हूँ आप लोग python बेसिक्स आपको पता है आते हैं। और उसके बाद मैं फास्ट एपीआई का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, ठीक है। ये मेरा अब ये जो मैं ऑब्जेक्ट का नाम लिख रहा हूँ ऐप, ये बहुत इम्पोर्टेंट नेम है, इसको हमें याद रखना है और कोई भी फास्ट एपीआई चलाने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी, वो भी देख लेते हैं कि कैसे। और मैं at the rate app dot get करके एक डिकोरेटर बनाऊंगा यहाँ पे, और डेफिनेशन इंडेक्स रिटर्न हेलो, ठीक है। अभी मैंने क्या किया, मैंने एट द रेट ऐप का यूज़ करके एक गेट मेथड बनाया। जैसा कि मैंने बताया था कि एपीआई में गेट, पोस्ट, पोस्ट, डिलीट इस तरह के मेथड होते हैं। अगर मैं पोस्ट का यूज़ करना चाहता तो मैं इस तरह पोस्ट भी यूज़ कर सकता था यहाँ पे, बट अभी मैं गेट यूज़ कर रहा हूँ।
ठीक है। और ये मेरा रिक्वेस्ट का पाथ है जो कि अभी मैंने स्लैश दिया हुआ। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इस, इसको चेंज और कैसे कर सकते हैं। फिर उसके बाद ये, ये बता रहा है कि अगर कोई रिक्वेस्ट, कोई गेट रिक्वेस्ट इस पाथ पे आती है तो ये मेथड कॉल होगा। अब मैं इस मेथड का आप लोग कोई भी नाम रख सकते हो, इस मेथड से कोई मतलब नहीं है। और जब ये मेथड कॉल होगा तो ये आउटपुट देगा हेलो वर्ल्ड। ओके, अब इसको चलाना कैसे वो देख लेते हैं। तो मुझे क्या करना है, यूबिकॉन जो हम इंस्टॉल कर चुके हैं, जैसा कि मैं बताया था कि यूबिकॉन सर्वर प्रोवाइड कराता है ए एस जी आई, और मैंने बताया था कि fast A P I A S G I server support करता है। और इसको मेन, मेन क्यों लिख रहा हूँ मैं, मेन मेरी फाइल का नाम है, जो भी फाइल का नाम है मेन डॉट पाई, तो मैं वो नाम लिख रहा हूँ। कॉलन, यहाँ पे मैंने ऐप लिखा। ऐप क्या है, ये ऐप है मेरा फास्ट एपीआई का ऑब्जेक्ट, जो भी मैंने ऑब्जेक्ट बनाया। अगर मैं यहाँ ऐप वन लिख बनाता ऑब्जेक्ट का तो मैं यहाँ पे भी ऐप वन लिखता, comma space minus minus reload. Minus minus reload क्यों कर रहा हूँ मैं, रीलोड माइनस माइनस रीलोड क्या करता है कि अगर इन फ्यूचर आप मेन डॉट फाइल पाई जो फाइल जो मैंने बनाई है इसमें कोई और भी चेंजेस करते हैं और भी कोड लिखते हैं तो आपको दोबारा दोबारा इस सर लाइन को लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑटोमेटिकली आपकी जो चेंजेस है उसको रिफ्लेक्ट कर देगा सर्वर पे। चलो इसको चलाते हैं। तो ये बोल रहा है कि S T T P one two seven zero zero dot one eight thousand पे ये सर्वर रेडी है और अब इसको हम टेस्ट करते हैं। इसको टेस्ट करते हैं, H T P local host port था हमारा एट थाउजेंड, ठीक है। तो देखो ये हमारा आउटपुट आ गया लोकल होस्ट एट थाउजेंड का हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब क्योंकि मैंने यहाँ पे स-, अ, जो पाथ था हमारा स्लैश था, मान लो कि मैं यहाँ पे दे देता हूँ फर्स्ट, ठीक है। अब देखो मैंने इस फाइल में चेंजेस किया मेन डॉट पाई, लेकिन मुझे फिर से इस कमांड को चलाने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली इसने, अ, रीलोड कर लिया, रीलोड फंक्शन हो गया। और यहाँ पे हम जब इसको देखेंगे तो चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। जैसे कि अब लोकल होस्ट एट जीरो जीरो पे नहीं खुलेगा, अब फर्स्ट पे खुलेगा वही फंक्शन, ठीक है।
ये देखो local host eight zero zero slash first पे अगर मैं ये करता हूँ तो ये हेलो वर्ल्ड आ रहा है, ठीक है। अब ज़ीरो ज़ीरो पे नहीं आएगा, सॉरी, अब इस पे नहीं आएगा, अब ये हेलो वर्ल्ड इस पे नहीं आएगा, इस पे बोलेगा डिटेल नॉट फाउंड, क्योंकि यहाँ वो पाथ मैंने नहीं दे रखा, मैंने फर्स्ट पाथ दे रखा, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में हमने देखा कि हम गेट मेथड का कैसे यूज़ कर सकते हैं और गेट मेथड बना के हम कोई भी आउटपुट कैसे शो कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डेटाबेस से कनेक्ट करेंगे अपनी इन एपीआईज को और स्कीमाज बनाएंगे, मॉडल्स बनाएंगे और उस बेसिस पे हम आ, एक ई कॉमर्स साइट बनाएंगे, जिन ई कॉमर्स साइट की एपीआईज बनाएंगे जिसमें हम कुछ प्रोडक्ट्स को डेटाबेस में इंसर्ट कराएंगे और डेटाबेस से फैच कराएंगे। तो तब तक के लिए बाय, thank you.